दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे तथ्थे पर बात करेंगे जो सदियों से हम मानों द्वारा भेणों के बारे में कही जाती रही है कि भेणे मुर्ख होती हैं तो क्या भेणे वास्तों में मुर्ख होती हैं इस पर हम बाद में चर्चा करेंगे पर उससे पहले हम भेणों से जुड़ी हुई कुछ सामाने जानकारियां प्राप्ट कर लेते हैं दोस्तों इस धर्ती पर पाले जाने वाले पशुओं की बात करें तो सबसे ज्यादा उतपाद देने वाला पशु भेण हैं क्योंकि भेण से नसीर्प मांस वह पॉष्टिक दूद प्राप्त होता है बलकि इससे भारी मात्रा में उन भी प्राप्त होता है जिसका उपयो कालीन, कंबल, स्वेटर, आदी सामगरियों के निर्मार में किया जाता है यही कारण है कि भेंड पालन ब्योसाय आज काफी फलफूल रहा है इसका ब्योसाय कर लोग लाखो करोडों कमा रहे हैं भारत की बात करें तो यहां पर इनका पालन गाय, भैस वबकरी के बाद चोथे नमबर पर आता है दोस्तों भेंडों से जुड़ी एक लोग प्रियधारणा है कि भेंडे मूर्ख होती हैं पर मैं एक बात बता दो कि लोगों की अधारणा गलत है वास्तों में भेंडे अबिस्वसनी रोप से बुद्धिमान होती हैं उनके पास बहुत प्रभावसाली संग्यानात्मक चमता है और वह इंसानों की तरह अपने साथी भेडों के साथ बहुत ही गहरे और अस्थाई संबंध मनाते हैं भेंडे जगडे में भी एक दूसरे का साथ देती हैं और वे किसी दोस्ट को खो देती हैं तो सोक भी मनाती हैं सच में कहूं तो भेंडे उन सभी भावनाओं का अन्भो करती हैं जो हम करते हैं जिन में भय, खुशी, उब, गुशा और खुशी आदिसा मिल हैं भेंडे अभिस्वसनी रूप से इस्मार्ट होने के लावा या द्यास्त बनाय रखने में भी काफी मजबूत होती हैं वे एक समय में लगभग पचास ब्यक्तियों, भेंडों और मनुस्यों को जोड़ कर कई वर्षों तक याद रख सकती हैं भेंडे और सदियों की भी जानकार होती हैं जो भेंडे अच्छा मसूस नहीं कर रही होती हैं वह बीमार होने पर ऐसे पउधों की तलास में रहती हैं जो उनको स्वास्त लाभ प्रदान कर सकता हो झाल